Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही झटपट से बनने वाली सब्जी की रेसिपी। यहाँ पे हमें सब्जी सुधारने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, बस इसे फटाफट बनाना है, खाना है और सबको खिलाना है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम ऑन करके चढ़ा दी थी कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है दो ग्लास के करीबन पानी। फिर मैं यहाँ पे डालूंगी दस बारह लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियाँ डालने के बाद मैं डालूंगी दो प्याज, जिसे मैंने बीच से काट लिया है। फिर मैं यहाँ पे डालूंगी दो टमाटर। टमाटर डालने के बाद मैं डालूंगी चार लाल खड़े मिर्च। फिर हम ढक्कन लगाएंगे और इसे दस मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं प्याज टमाटर काफ़ी अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने सारी चीज़ों को एक प्लेट में निकाल के रख ली है। जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडी होगी, इसके छिलके बहुत आसानी से निकल आएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने टमाटर के छिलके निकाल लिए हैं। तो चलिए अब हम सारी चीज़ों को पीस लेंगे। तो पीसने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक मिक्सी का जार, जिसमें मैं डालूंगी सारी चीज़ों को। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है टमाटर, प्याज, लहसुन और खड़ी मिर्च को। तो चलिए हम इसे पीस लेंगे और इस स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डाल दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और मैं यहाँ पे डालूंगी आधा चम्मच जीरा। जीरा के तड़कते ही मैं डालूंगी यहाँ पे दालचीनी। दालचीनी के बाद डालूंगी मैं यहाँ पे तेज पत्ता। तेज पत्ता डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल दूंगी पेस्ट। जो पेस्ट अभी हमने बना के रखा था उस पेस्ट को मैं डालूंगी। थोड़ा बहुत जार में पेस्ट रह गया था, उसमें हमने पानी डाल के फिर से यहाँ पे कढ़ाई में डाल दी है। फिर हम डालेंगे यहाँ पे मसाले। तो मसालों में मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो चलिए सारे मसालों को हम पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने मसालों को मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे एक कप के करीबन पानी। फिर इसे पाँच से दस मिनट के लिए पका लेंगे। तो पाँच से दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं मसाले कुछ इस तरीके से पक के तैयार हुए हैं। तो चलिए इसे हम दस मिनट के लिए फिर से लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। इस स्टेज पे हम डालेंगे मोटा सेव। बाज़ार में ये बहुत आसानी से मिल जाती है। तो चलिए सेव डालने के बाद हम यहाँ पे डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और करेंगे गैस का फ्लेम बंद। अगर गैस का फ्लेम आप बंद नहीं करेंगे तो ये सेव पूरी तरह से घुल जाएगी। तो चलिए हमने यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब हम इस स्टेज पे डालेंगे आधा चम्मच के करीबन गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद हम फिर से यहाँ पे चम्मच चलाएंगे और बस हल्के हाथों से हमें यहाँ पे चम्मच चलाना है। ज़्यादा चलाएंगे तो सेव टूट जाएगी और आपको सब्जी में एक भी सेव नज़र नहीं आएगा। तो चलिए हम ढक्कन बंद कर देंगे और इसे पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे sev ki sabji पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। तो sev ki sabji बनाने का मेरा ये तरीका कैसे लगा फ्रेंड्स? अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरीके की नई नई रेसिपी लेके मैं आपके लिए आते रहूँगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.